अखिल वात्मी चत्ती कल्याल परसत का बारारसी का जिलात्य। PST-ST Act का दियोद हम लोग इसलिए कर रहे हैं कि उसका सबसे जादा दुर्पूव हो रहा है। हरियन अपने लाब केनेक्यों कि उसे धन मिलता है। वो फर्जी मुकत्मा सपर्णों खिलाब या अन्यजातियों के खिलाब लिखा दिया। हरिजन जो ही मुकत्मा लिखाएगा उसकी ग्रिफतारी कर दी जाएगी। और उसमें एक प्रावधान जोड़ दिया है कि जब तक तस दिन की टाइम नहीं लगेगा या बेर दस दिन के पास पुरवाई की जाएगा। तो किसी भी निर्दोष आजनी को दस दिन तक तो हराल में जील लना पड़ेगा। और अगर च्छा महीने बाद तीन महीने बाद उसका नेड़ा ये आया जो नहीं मुकत्मा फर्दी था तो वह जो है तब तक तक तो जील में रह गया। अगर कोई सद्धकारी किसी स्टी एक मुकदमा नहीं लिखता है जिफ्तारी नहीं करता है कारवाई नहीं करता है तो उसके भी खिलाब मुकदमा चलेगा उसकी निपस्जा होगी। तो इस तरह से जो हमारा पचाव कर सकता था वो तो खुद मुशिवत नहीं है तो हर हाल में चैह मुकदमा सही हो या गलत हो सबड़ों खिलाब लिखा जा रहा है और हर जिए उसका लाब लेकर के पैसा लेकर के अलग हो जा रहा है वो आर्थिक लाब के लिए हमारे अब तरह जाएं तकि समझ कहा जाए मुकदमा दर्ज हो आइन मामलों में अब हम अब तक या नाम है आपका और किन मांगों को लेकर यहां पर दर्शन करता है मेरा नाम सुरेबली सिंग है मैं अखिल भारती छत्री कलान परशत का प्रदेश अध्यप सिंग हम लोगों का द अलवा यहां विरभादूर पार्पु में और हम पाँच मांगे हैं पहली मांग यहां कि स्ट्रीइक में जो नया अध्यादेश सरकार ने जारी किया है उसे तत्काल प्रभाव से समप्त किया है हमारी दूसरी मांग यहां कि जो प्रमोशन में आराक्षण लगाया गया है तीसरी मांघ ये है कि आरक्षन जातिगत आधार पर अनुपातिक त्रम में दिया जाए। जो गृवी रेखा के नीचे हैं चया किसी भी बर्ग के हैं उनको आरक्षन दिया जाए। में मांग हम लोग किये है कि अगर हमारे सबनबर्ग के लोग के साथ अगर जाती हो रही है अगर मुकदमा जाँच में फर्जी निकलता है तो उसके विरूद भी वही धारा में तरवाई की जाए जिस धारा का मुकदमा लिखाया गया क्या लगता है अगामी 2019 में जो चुनाव होने वाले हैं उस पर असर पड़ेगा ऐसी 2019 के चुनाव में अगर यह आध्या देश वापस नहीं होगा आरक्षण पर विचार नहीं किया जाएगा तो हमारा च्छत्री कल्यान परिशत पूंत आया नोटा दबाएगा इसलिए है कि संसोधन जो हुआ जो आया है उसमें काफी परिवर्तन कर दिया गया है जो 89 का जो कानून बना हुआ है जो 89 कानून बना है उस कानून को माने लेकिन अध्यादेश लाने की क्या जलती अध्यादेश में अमेंट करके उसको अमेंट कर दिया गया है उसमें फर्जी भी मुकबमा लिखा जिये तो आदमी जेल में रहेगा एक तरफ मोधी सरकार कहते हैं कि हम सुप्रीम कोट के नियमों का पालन करते हैं जब राम मंदिर के मसले पर वो ऐसा बयान लेते हैं जब सुप्रीम कोट ने सी स्ट को लेकर बयान दिया आपना तो भिलकूल, फिलकूल, फिलकूल, बिलकूल, तोहरा अपना रहे हरे है सी 1 चेञ मामले में दिखिए, अगर आप अध्यादेश लाः है, तो आक दो जब राम मंदिर क्यों बना रहे है उसमें ब ? grow Kevin C ने सभिन चल दा हमस, यलिती है कि एथाथे जब नहीं है रहे हैं प्रवाइब करें